यो फ्रेंज बदारोसा में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे बहुती तेस्टी अंजीर हल्वा तो चेलिये बनाना शुरू करते हैं मैंने याँ 10-12 अंजीर लिए हैं वजन में ये 150 ग्राम है अंजीर को अच्छी तरह धो कर रात बर फिगो दिया था अगर दिन में बिगोने हो तो 6-7 गंटे बिगो सकती हैं मैंने अंजीर को मिकसर जार में डाल दिया है अब इसमें 2-3 चम्मच अंजीर वाला पानी डाल कर बारीक पीसना है पीसते समय कम से कम पानी ही डालना है मैंने यहां कड़ाई ली है अब इसमें 4 कप यानी 50 ग्राम बारीक वाली सूजी और 4 चम्मच घी डाल कर 3-4 मिनट लो टू मीडियम फ्लेम पर सेखना है आप सूजी की मात्रा बड़ा भी सकते हैं 100 ग्राम तक भी ले सकते हैं सूजी को बिना घी भी सेख सकते हैं पर इतने से गी डालने पर सूजी से अलग ही महक आने लगती है सूजी सीख गई है एक बार इसे साइड में रखना है मैंने आएक कड़ाई ली है अब इसमें चार चम्मच घी लिया है सूजी से डबल घी लिया जाता है पर मैंने एक साथ नहीं लिया है जबुरत के हिसाब से बाद में ले सकती है ही गरम हो गया है अब इसमें अंजीर का पेस्ट डाल कर चार से पांच मिनट लो टू मीडियम फ्लेम पर सेखना है लगातार मिलाते हुए ही सेखना है घी थोड़ा कम लग रहा है मैं इसमें दो चमच की और डाल रही हूँ सेखते हुए लगबग पांच मिनट हो गए है अब इसमें 50 ग्राम कद्दू कस किया हुआ सूका नारियल डाल कर अच्छी तरह मिक्स करना है अब इसमें दो चमच मेलन सिर्स यानि मगच की बीच एक चमच कटे पिस्ता एक चमच बादाम कत्रन और तैयार सूजी डाल कर दो मिनट लो टू मीडियम फ्लेम पर सेखना है सूजी सीखी हुई है तो ज्यादा टाइम नहीं लगेगा दो मिनट हो गई है अब सूजी से जार गुना पानी लेना है अंजीर वाला पानी तीन चोताई कप है जितना कम है उतना नॉर्मल पानी लिया है टोटल एक कप पानी लिया है मैंने इसे गरम कर लिया है अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है जिसमें अंजीर भी गोए हैं वही पानी लेना है अंजीर धोकर भी गोए हैं तो पानी एकदम साफ है पुरा पानी डाल दिया है पानी सूखने तक पकाना है पूरा पानी सूख गया है अब इसमें सूजी जितनी ही चीनी, गुड या मिश्री पाउडर डाल कर मिक्स करना है ये हलवा हेल्डी के साथ साथ बहुती टेस्टी बनता है इस हलवे को 8-10 दिनों तक फ्रीज में स्टोर करके भी रख सकती है अंजीर हलवा तयार है आप भी जरूर बनाएए वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए थेंक यू